हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम jagvinder है। Vim text editor के Basic Editing वीडियो सीरीज में चलिए जानते हैं एक और एडिटिंग टेक्निक के बारे में। तो इस वीडियो में जो हम एडिटिंग टेक्निक डिस्कस करने वाले हैं वो है रिप्लेसिंग लाइंस, यानी कि अगर आप चाहें अपनी ज़रूरत के हिसाब से लाइन या नंबर ऑफ लाइंस को रिप्लेस कर सकते हैं। लाइंस को रिप्लेस करने की जो कमांड हम यूज करेंगे वो है कैपिटल सी, यानी कि सी हमारा अपर केस में होगा। और ये कमांड रन करने के लिए भी आप कमांड मोड में होने चाहिए। उसके बाद आप कैपिटल सी को टाइप करें और फिर रिप्लेसमेंट टेक्स्ट को टाइप करें जो आप रिप्लेसमेंट यूज करना चाहते हैं, और उसके बाद आप एस्केप की को प्रेस करके दोबारा कमांड मोड में आ जाएं। तो चलिए इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए मैं अपने vim text editor के ऊपर चलता हूं। तो देखिए मैं अपने vim text editor के ऊपर आ गया और यहाँ पे मैं अपने कर्सर को उस लाइन के ऊपर मूव करवा देता हूँ जिस लाइन को मैं रिप्लेस करना चाहता हूँ। मान लीजिए मैं रिप्लेस करना चाहता हूँ हाई वर्ल्ड को, और इसकी जगह पे मैं एक नई लाइन एंटर करना चाहता हूँ और वो लाइन है हेलो इंडिया। तो मैं अपने कर्सर को उस लाइन में ले गया जिस लाइन को मैं रिप्लेस करना चाहता हूँ, और यहाँ पे मैं कैपिटल सी को प्रेस करता हूँ। तो देखिए लाइन पूरी की पूरी डिलीट हो गई और मैं इमीडिएटली इंसर्ट मोड में चला गया। और यहाँ पे देखिए मैं उस टेक्स्ट को टाइप कर सकता हूँ जिसे मैं यहाँ पे एंटर करना चाहता हूँ। तो जैसे मैंने बताया कि मैं इसको रिप्लेस करना चाहता हूँ विद हेलो इंडिया, तो हेलो इंडिया टाइप करने के बाद मैं एस्केप की को प्रेस करता हूँ तो देखिए मैं दोबारा से कमांड मोड में आ गया। इसी तरीके से अगर मैं चाहता हूँ कि मैं यहाँ पे इन दो लाइंस को रिप्लेस कर दूं, एक हेलो इंडिया और एक hello I am fine thank you, तो इन दोनों लाइंस को एक ही बार में रिप्लेस करने के लिए हमें टू और फिर उसके बाद कैपिटल सी को टाइप करना पड़ेगा। तो मैं टाइप करता हूँ टू और उसके बाद कैपिटल सी, तो देखिए मैं इंसर्ट मोड में आ गया और दो लाइंस मेरी यहाँ से रिमूव हो गई हैं। अब मैं नया टेक्स्ट यहाँ पे एंटर कर सकता हूँ और ये टेक्स्ट अगेन आप सिंपल एक वर्ड या एक लाइन भी हो सकता है। अपनी एडिटिंग फंक्शन को परफॉर्म करने के बाद आप एस्केप की को प्रेस करें तो आप कमांड मोड में आ जाएंगे। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि हम अपने vim text editor में लाइन या लाइंस को कैसे रिप्लेस करते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.